Hello everyone, welcome to our YouTube channel Technical Society. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने गूगल पे जाना है, ठीक है। अपने यहाँ पे गूगल को खोल लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है OBS studio, ठीक है। तो OBS studio हमारा सॉफ्टवेयर का नाम है, तो इसको आपको सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे एक वेबसाइट दिखेगी O B S project dot com। इसके ऊपर जाके आपको क्लिक करके इस वेबसाइट को खोल लेना है। तो ये वेबसाइट खुलते ही आपको यहाँ पे OBS का लोगो दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाती हैं, ठीक है, कि अगर आप विंडो यूजर हैं तो आपको इस पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। अगर मैक के आप यूजर हैं तो इसके ऊपर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। लिनक्स के यूजर हैं तो इसके ऊपर आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे साफ साफ लिखा है free and open source software for video recording and live streaming, ठीक है। तो इसको आप बहुत ही जल्दी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं अभी विंडो यूजर हूँ, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करके मैं क्या कर लूँगा, इसे डाउनलोड कर लूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा जो OBS studio है वो डाउनलोड होने लगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो आप यहाँ पे आपका डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से कट करके बाहर निकल जाना है, ठीक है। तो मेरा तो पहले से डाउनलोड है इसलिए मैं यहाँ से बाहर आ गया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने फोल्डर में चले जाना है, ठीक है। फोल्डर में जाने के बाद आपको डाउनलोड वाले सेक्शन में जाना है। डाउनलोड वाले सेक्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पे OBS studio का सॉफ्टवेयर दिखाई देगा, ठीक है। इसके ऊपर आपको दो बार क्लिक करना है। जैसे आप दो बार क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे परमिशन लेगा, ठीक है। तो आपको परमिशन दे देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, देन उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे इंस्टॉलेशन होने लगा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, तो हम थोड़ी देर के लिए रुक जाते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस था वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है लॉन्च OBS studio के ऊपर, ठीक है। उसके बाद आपको फिनिश के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बंद कर लेना है। तो अभी तक हमने ये देखा कि हम अपने OBS studio को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, देन कैसे हम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जो मैक्सिमम यूट्यूबर हैं वो यही सॉफ्टवेयर का यूज करके अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं और लाइव गेमिंग करते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.